जीवन में खुश रहने के मूल मंतर अगर खुश रहना है तो ये दो बातें भूल जाओ वो बुरा बढ़ताओ जो किसी ने तुम्हारे साथ किया हो और वह अच्छा बढ़ताओ जो तुमने किसी के साथ किया हो कड़वी गोलियां चबाई नहीं जाती निगली जाती हैं उसी पिरकार जीवन में अपमान असफलता धोखे जैसी कड़वी बातों को सीधे गटक जाओ क्योंकि उन्हें अगर चबाते रहोगे अर्थात सदे उन्हें याद करते रहोगे तो जीवन कड़वा ही होगा जिन्दगी में खुद को कभी किसी इनसान का आदी मत बनाना क्योंकि इनसान बहुत खुदगर्ज है जब आपको पशंद करता है तो आपकी बुराईयां भूल जाता है और जब आपसे नफरत करता है तो आपकी अच्छाईयां भूल जाता है सफर का मज़ा लेना हो तो सामान कम रखो और जिन्दगी का मज़ा लेना हो तो अर्मान कम रखो इन बातों से हमेशा बचकर रहना अपने राज दूसरों को बताने से जूटी तारीफ सुनकर खुस होने से और घर की बात बाहर करने से एक खुसहाल जीवन जीना है तो यह बाते याद रखो जल्दी माफ कर दो धीरे धीरे विश्वास करो प्यार सच्चा करो जोर से हसो और किसी के चेरे पर मुस्क्राट लाने का मौका कभी न छोड़ो जो आपके पास है जिसका आपके लिए कोई मूल्य नहीं है वह किसी जरुरत मंद के लिए मूल्यवान हो सकता है इसलिए आपके पास जो है उसकी इज़त करना सीखो क्या पता उसे पाने के लिए कोई रोज तड़फता हो हमेशा सच बोला करो ताकि कसम खाने की जरुरत ही ना पड़े जिन्दगी एक रेडियो की तरह है उसमें जो चलेगा वो ही आपको सुनना पड़ेगा इसलिए प्यार से सुनो और उसी में अपना मनोरंजन ढूंडो उस इनसान को बदलने की कोशिश ना करो जो खुद ही बदलना ना चाहता हो सोचने से ज़्यादा करने में विश्वास रखो याद रखना काम्याबी की पहली सीडी कोशिश है फिर कोशिश से गलती गलती से सबक सबक से तजूरबा और तज्जूर्बे से काम्याबी हासिल होती है लोगों की बातों पर ध्यान देना छोड़ दो क्योंकि लोगों को खुस करने के लिए अगर आप उनको उड़कर भी दिखा दो तब भी वो यही कहेंगे कि बेचारा चल नहीं सकता जिद्धगी में कभी भी आपने किसी हुनर पर घमंड मत करना क्योंकि पत्तर जब पानी में गिरता है तो आपने ही वजन से डूब जाता है दोस्तों इस वीडियो से आपके जीवन में 1% की वेल्यू एड हुई हो हमारे भी जीवन में एक परसेंट की वेल्यू एड़ कर दीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद